देंग खाता खोलने 50,000 आउस से ज्यादा के लिए अधार हुआ जरूरी काले धन और आईकर चोरी पर लगम लगाने के लिए केंद्र सरकार ने शुक्रवार को बड़ा फैसला किया है अब 50,000 से ज्यादा के लिए अधार जरूरी होगा साथ ही नए खादे खुलवानी के लिए भी आधार का पिखाना निवार्य कर दिया है आदेश में कहा गया है कि सभी मौजूदा बैंक खाता धारकों को 31 दिसंबर 2017 तक आधार संख्या से खादे को जोड़ना होगा ऐसा नहीं करने पर उनके खादे अवैद हो जाएंगे जिन खाता धारकों ने अपनी केवाई से पूरी कर लिए उन्हें भी आधार को खाते के साथ जोड़ना पड़ेगा पचास हजार से ज्यादा की रखन के लिए दिन पर आधार उसी तरह जरूरी होगा जैसे अभी पेंकार्ट को जरूरी माना जाता है इससे पहले केंद्रिय प्रत्यक्ष कर बोर्ट CBTT ने सपश्ट कर दिया था कि एक जुलाई से इंकम टेक्स रिटन भरने के लिए आधार काप नमबर जरूरी होगा इसके अलावा नवा पैन हासिल करने के लिए भी इसकी जरूरत होगी इंकम टेक्स विभात की नीटी निर्धारक संस्था ने बयान जारी कर कहा कि सुप्रीम कोट की ओर से दिये गए फैसले में सिर्फ लोगों को ही आंशिक रहत दी गई है जिनके पास आधार काप या फिर पंजी करन आउडी नहीं है इससे पहले आएकर रिटन भरते समय आधार संख्या पताने को आनिवारिया किये जाने के तेंद्र के फैसले को लेकर काफी विवात हुआ था कि हमामला सुप्रीम कोट तक गया जिस पर कोट ने कहा था कि समविधान पीट के अंतिन फैसले तक आएकर रिटन के लिए आधार काप को आनिवार्या नहीं किया जा सकता जिनके पास आधार काप नहीं है सरकार उन्हें पंजी करने पर जोर नहीं दे सकती लेकिन जिनके पास आधार काप नहीं है जिपन काप से जोर ना होगा